मूवी की सुरुआत में कुछ सेनिकों को दिखाये जाता है जो कि किसी को मारने के लिए अपनी अपनी पोजी सन ले रहे थे चेतावनी दी जा रही थी कि उनके उपर उनसे बड़ा कोई जान बर हमला करने वाला है आम इनसान से विसाइस में बहुत बड़े हैं अखरी ये चीज क्या है? तब ही कहानी में चैंज होता है और हम एक लड़का और एक लड़की को देखते हैं लड़की लड़के के बारे में पूर्षती है और पता चलता है कि लड़का आर्मी में है जो कि अपनी छुटी बिताने के लिए मौसको सहर में आया हुआ है इसी बाचीत के दोरान उन दोनों में प्यार हो जाता है और बे दोनों संबंद भी बनाते हैं तब ही अचानक से सारे सहर के रोबोट एक जगे पर रुख जाते हैं जाज करने के लिए दोनों लड़का और लड़की बहार आते हैं न्यूस देखकर उन्हें पता चलता है कि किसी ने उनके सहर के उपर हमला किया है अचानक से पूरे सहर की लाइट जा चुकी है तब ही कुछ फौजीओं को दिखाये जाता है जो इस चीज की छानवीन करने के लिए अंधेरे में जा रहे थे सभी फौजी एक मौल के अंदर जाते हैं और बहां जाकर छानवीन करने लगते हैं और इस दोरान उन्हें बहाँ पर कुछ मरे हुए लोग दिखते हैं जो कि बिना किसी बज़े के मर रहे थे बे बहाँ पर कुछ सबूत ढूरने की कोसिस करते हैं लेकिन उनके हाथ कुछ भी नहीं लगता है तभी अचानक से कोई आदमी उनके एक फोजी की बंदूक छीन कर भाग जाता है बे उस पर फाइरिंग करने की कोसिस करते हैं लेकिन नाकामयाब रहते हैं तभी करनल सभी फोजियों को आदेश देता है कि यहां से जल्दी से जल्द निकला जाए तभी हम एक राम नाम के लड़के को देखते हैं जो खुद भी एक आरमी में है और उसे आरमी से बुलाबा आ चुका था राम अपनी मा के साथ अकेले घर में रहता था क्योंकि उसके पिता मड़ चुके थे तभी आरमी के केम्प को दिखाय जाता है जहां पर बहुत सारे सैनिक रहते हैं तभी एक जनरल आरमी के सभी सैनिकों के पास आती है और उन्हें बताती है कि उनकी पिर्थिवी पर जो अटेक हुआ है वो एक न्यूकिलर तरह का हो सकता है वो ने बताती है कि मौसको सहर को छोड़ कर बाकी पूरा देश अंधेरे में जा चुका है छानवीन से पता चला है कि अंधेरे में लोग अपने आप मर रहे हैं इसलिए हमें पता लगाना होगा और अपने सहर के लोगों को बचाना होगा तभी एक अलर्ट की घंटी बच्ती है और सभी सैनिक अपनी अपनी पोजीशन लेने लगते हैं उन्हें बताया जाता है कि एक ऐसी चीज उनकी तरफ बढ़ रही है जो साइज में उनसे बढ़ी है सबी सैनिक उन पर हमला करने के लिए अपनी अपनी पोजिसन पर लेड़ जाते हैं तब ही एक बड़ी सी चीज उनकी तरफ हमला करती है और बहुत सारे सैनिकों को मार देती है सुबह होने के बाद पता चलता है कि हमला करने वाले इंसान नहीं बलकि जानवर थे जनरल सोच में बढ़ जाते हैं कि इतने सारे जान बर एक साथ हमला कैसे कर सकते हैं इसमें बहुत सारे नौजमानों की जान चली जाती है लड़ाई के दोरान किसन की टांग में चोट लग जाती है जहां उसकी जी फीकल फ्रेंड होती है ये उसे बहां आगर पता चलता है तभी जनरल लेफटी नेंट से बताती है कि उसने एक ऐसे लड़के को खोजा है जो इसमें उनकी मदद कर सकता है तभी उसी लड़के को दिखाय जाता है जो किसी लड़के से बात कर रहा था सामने वाला लड़का उसे मारने की धंकी दे रहा था अपने बचाव के लिए वो दोनों सैनिकों को अंदर बुला लेता है लेकिन अंदर आने के बाद दोनों सैनिकों को बो लड़का दिखाई नहीं दे रहा था बे सैनिक उसे उस लड़के का बहम बताते हैं और बहां से चले जाते हैं तभी राम को दिखाया जाता है जो अपने दोस्त किसन के पास बैठा हुआ था दोनों आपस में उसी हमले की बाद चीत कर रहे थे उसी रात को सभी सैनिक अंधिरे में ये पता लगाने के लिए जाते हैं कि आकिर अंधिरे में लोग क्यों मर रहे थे जहां राम की मुलाकात एक टीना नाम की लड़की से हो जाती है जो कि उनके साथ प्रेश के काम में थी आगे रास्ता बंध होने के कारण लेफ्टिनेंट के साथ वाले सभी फोजी रुख जाते हैं चहां लेफ्टिनेंटिक ट्रकपर चड़ता है और देखता है कि पूरा सहर अजीब तरह से टूटा हुआ था सभी फोजी अपने आपको चार टोलियों में बांट लेते हैं और एक ऐसे सहर में पहुँच जाते हैं जो पूरी तरह से सूंसान पड़ा था धीरे धीरे बे उस सहर में आगे बढ़ते हैं लेकिन बहां पे उन्हें कोई भी कलू नहीं मिलता है और धीरे धीरे रात हो जाती है बे उसी रात उसी सहर में रुकने का इंतिजाम करते हैं और बहां जाकर एक बिल्डिंग में ठेरते हैं वो रात उनकी आराम से बीच जात था तभी बहाँ उसे एक दरवाजा खुला दिखाई देता है ये देखकर वो टीना से रात की फुटेश देखने के लिए कहता है फुटेश देखने के बाद पता चलता है कि रात वो दरवाजा बंद था ये देखकर सभी फोजी चोकनने हो जाते हैं तभी हम दूसरी टोली क को देखते हैं जहां वो अजीव लड़का बहार घूमने के लिए जाता है और अपने पास एक ऐसे आदमी को बैठा देखता है जो कि मुह तक जैगेट पहना हुआ था वो आदमी उसे समझाने की कोशिस करता है कि मैं तुमारी मदद के लिए आया हूं लेकिन तभी बहां पर जनरल आ जाती है और उस आदमी को बंदी बनाने के लिए कहती है लेकिन वो आदमी जनरल के फोजियों से जनरल के उपर ही गंतनवा देता है ये देखने के बाद जनरल सोचती है कि वो आदमी कोई साधारन आदमी नहीं हो सकता वो उससे बादचीत करने की कोशिस करती है व इसलिए वो तुमारी मदद करना चाहता है। जो सभी तुमें मारना चाहते हैं। दोरान सभी सेनिक सोचते हैं कि आखिर सेहर के लोग उन्हें मारने के लिए क्यों आ रहे थे। उन्हें पता नहीं था कि एलियन ने सेहर के सभी लोगों का दिमाग कंट्रोल कर लिया है। धीरे धीरे सेहर के लोग सेनिकों पर हावी होते जा रहे थे। क्योंकि सेनिकों की गोलियां खतम होती जा रही थी। बहुत सारी फिलेयर उनके कैम्प के उपर फटने लगती हैं। ये देखकर लेफटीनेंट समझ जाते हैं कि कुछ बहुत बड़ा कलत हो चुका है। सभी सेनिक अपनी जान बचाने के लिए छट के उपर आ जाते हैं। और रसी से धीरे धीरे नीचे उतर जाते हैं। दूसरी तरफ जनरल उस एलियन को लेकर लेफटीनेंट के पास पहुँच जाती है। तभी वो एलियन उस लड़के को एक अलग कमरे में ले जाता है। और उसके माते पर हात फिराता है। वो लड़का अचानक से अपने सपनों में पहुच जाता है। और उस आदमी को ढूणने लगता है जो सभी सेहर के आदमियों को कंट्रोल कर रहा था। वो पैन से एक बिल्डिंग का चित्र बनाता है जहां सभी को उस आदमी की लोकेशन मिल जाती है। एलियन उनसे फोरण बहां से चलने के लिए कहता है। और उनसे बताता है कि उन्होंने जरासी भी देर की तो वे अपने सेहर के लिए बहुत बड़ा नुकसान उठाएंगे। नीचे उतरते ही अचानक से उनसेने को फर फाइरिंग होने लगती है क्योंकि सेहर के लोक उन्हें दुबारा से मारने के लिए आ गए थे। लड़ाई के दोरान राम के साथ वाले सभी सेनिक मारे जाते हैं लेकिन राम और टीना जिन्दा बच जाते हैं। इदर जनरल के सारे फाजी लड़ाई के लिए निकलने लगते हैं और इस अजीव लड़के को बहीं पर रुकने के लिए कहते हैं। तभी फौजी अपने अपनी टैंक लेकर उस एलियन को मारने के लिए निकल जाते हैं। दूसरी तरप किसन रुटीना वहां से बचने की कोसिस करते हैं। और एक गाड़ी को लेकर अपने बागी साथियों को ढूनने के लिए निकल जाते हैं। अचानक से सारे फोजी रास्ते में उतरते हैं और उपर देखते हैं कि उनके कैम के उपर मिसाले जा रही थी। तब ही एलियन उने बताता है कि मेरे साथ वाला एलियन तुमारे कैम को नश्ट करने वाला है और उसे ये बात पहले से पता थी लेकिन वो तुम्हें बचाना चा करते हैं तवी अचानक से फोजीों की टेंकों ने दिख जाते हैं जनरल अपने जिंदा साथियों को देख कर खुस होता है और उन्हें भी अपने साथ उसेलियन को मारने के लिए ले लेता है सहर में जाने के बाद सभी टेंकों को रुखना पड़ता है क्योंकि आगे का रास्ता सेहर के लोगों ने रोक रखा था जो कि अपने दिमाग को पूरी तरह से खोच चुके थे धीरे धीरे सबी लोग उनके टैंकों पर हमला करने लगते हैं फौजी अपना टैंक लोगों के उपर चड़ाने लगते हैं और बहां से निकलने की कोसिस करने लगते हैं लोगों को कुचलने के बाद सारे टैंक एक बिल्डिंग में चले जाते हैं और वो बो ही बिल्डिंग थी जिसमें की दूसरा एलियन था वो एलियन अपने आपको बचाने के लिए सहर के लोगों से उन फौजी उपर हमला करवाता है फौजी के साथ वाला एलियन अपने साथ किसन को और कुछ सैनिकों को लेकर जाता है ताकि उपर जाकर वो उस एलियन को मार सकें बाकी जनरल के साथ सारे फौजी नीचे वाले लोगों को रोकने के लिए अपनी अपनी बंदू के लेकर नीचे बैट जाते है थोड़ी देर बाद सहर के लोगों का हमला उनके उपर होने लगता है फूजी उन लोगों का सामना ऐसे कर रहे थे जैसे कि वे जौम्बियों को मार रहे हो सहर के लोग जादा होने के कारण बहुत सारे फूजी यो को बहीं पर मार देते है बचे-खुजें फूजी अपनी जान बचाने के लिए बहां से जाने की कोसिस करते है च्छत पर जाकर दोनों एलियन का सामना एक दूसरे से हो जाता है वे दोनों एक दूसरे को मारने के लिए आपस में जख़ने लगते हैं देखते ही देखते फोजी के साथ वाला एलियन उस दूसरे एलियन को हरा देता है और उसे मार देता है बाकी बिल्डिंग के नीचे सारे फोजी मारे जा चुके थे दुस्मन के मरते ही एलियन सारे सहर वाले आदमियों का दिमाग कंट्रोल कर लेता है और बापस से उन्हें सुला देता है तब ही अचानक से लेफ्टिनेंट को लगता है कि वो एलियन इस सारे सहर के लोगों को मरवा रहा था वो बस एक खेल खेल रहा था जो कि उन फौजियों के समझ में नहीं आ रहा था तभी वो एलियन उन्ही के लड़के के हाथों उस लेफटिनेंट को मरवा देता है ये देखकर राम को गुसा आजाता है और वो एलियन को मारने के लिए कहता है लेकिन उसका रास्ता किसन रोख लेता है क्योंकि किसन का कहना था कि उस एलियन के अलावा हमें कोई नहीं बचा सकता उन दोनों के बीच एलियन के बीचे जोड़दार फाइट होने लगती है जहां किसन राम को बुरी तरह से घायल कर देता है तभी अचानक से लड़का एलियन को पकड़ कर बिल्डिंग के नीचे कूच जाता है और बहीं पर एलियन की मौत हो जाती है तभी सहर में बड़ा सा एक एलियन का जहाज सहर में नीचे उतरने लगता है सभी लोग देखकर उसे घबराने लगते हैं जो तीनों लोग जिन्दा वचे थे वे उस जहाज की जाज करने के लिए उसमें अंदर जाने का फैसला करते हैं जैसे ही बे जहाज के अंदर पहुंचते हैं तो बे देखते हैं कि बहाँ पर ऑक्सीजन के बड़े बड़े टेंक लगे हुए थे और उस जहाज के अंदर बहुत सारी एलियन थे जो की अभी सुप्त अवस्था में थे कुछी देर में एलियन सो कर उठने वाले थे लेकिन इससे पहले वे सभी एलियन को मारने का फैसला करते हैं लेकिन उनकी संक्या इतनी जाता थी कि एक एक करके बे उनको नहीं मार सकते थे तब ही उनमें से एक लड़की अपना दिमाग चलाती है और उनके एक ऑक्सीजन टेंग को काट देती है जिससे उस लाइन के सभी एलियन एक एक करके मर जाते हैं दीरे दीरे तीनों लोग उनके सभी ऑक्सीजन के पाइप को काटने लगते हैं और उस यान में जितने भी एलियन थे वे दीरे दीरे सभी मरने लगते हैं तब ही एक आखरी लाइन बसती है जिसे वो लड़की नहीं काट पाती है क्योंकि वो बक्सों में देखती है तो उसमें छोटे बच्चे थे वो बाकी दोनों फोजियों से उन लाइन को काटने से मना करती है देखते ही देखते धीरे धीरे उनके बक्से खुलने लगते हैं और उनके अंदर से एलियन के छोटे छोटे बच्चे बहार आते हैं जो उन तीनों फोजीों को देखकर काफी ज़्यादा डर रहे थे तीनों फोजी उन एलियन के बच्चों को देखते हैं और उन्हें ना मारने का फैसला करते हैं और ये मूबी यहीं पर समाप्त हो जाती है तो दोस्तो ये ती कहानी दा ब्लैक आउट मूबी की IMPT पर इसकी रेटिंग काफी अच्छी है